हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये लेक्चर आपके चैप्टर आव्यूह अर्थात मैट्रिसेस का लास्ट लेक्चर होने वाला है। डियर स्टूडेंट्स, अभी तक इस चैप्टर के बिहाफ पर मैं आपको कई सारे लेक्चर प्रोवाइड करा चुका हूं। आशा करते हैं कि आप सभी लोगों ने उन प्रीवियस लेक्चर को ज़रूर से ज़रूर देखा होगा। अगर आपने एक भी लेक्चर को मिस किया है तो डियर स्टूडेंट्स, चैनल पे प्लेलिस्ट बन चुकी है, साथ ही साथ उस प्लेलिस्ट का लिंक आज के इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों को मिल जाएगा। वहां से जाकर के आप प्रीवियस सभी के सभी लेक्चर को जरूर से ज़रूर देख लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व कराएंगे, जिस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सारे कॉन्सेप्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, इसलिए आप मेरे साथ क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और जो क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं वो मेरे साथ साथ करिएगा। जो आपको नहीं समझ में आ रहा है उसको देखिएगा, लेकिन लेक्चर को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आज के इस लेक्चर में कुछ क्वेश्चंस आपको टास्क के फॉर्म में भी मैं प्रोवाइड कराऊंगा, उसको आप लोगों को खुद से करना होगा। आइए डियर स्टूडेंट्स, अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स। इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं इसको बोल रहा हूं। देखिए क्या है इसमें, कह रहा है यदि a is equal to ये है तो दिखाइए कि a square minus nine a plus fourteen i is equal to zero होगा। आइए इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, देखते हैं डियर स्टूडेंट्स इसका सोल्यूशन कैसे होगा। क्या यहाँ से हमें पूछ रहा है। देखो डियर स्टूडेंट्स, आराम से समझना, यहाँ गिवन क्या है, ए एक मैट्रिक्स है फोर टू थ्री फाइव, ये हमारा क्या है, मैट्रिक्स है। हमें प्रूव क्या करना, आराम से समझते चलिएगा, हड़बड़ाइएगा मत। टू प्रूव, देखिए हमें प्रूव क्या करना है, a square minus nine a plus fourteen i is equal to zero. ये हमें डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या करना है, प्रूव करना है। अब यहाँ पर ए की वैल्यू तो हमें गिवन है, आई क्या है इसके बारे में बताया गया, जहां आई द्वितीय क्रम का इकाई आव्यूह मींस आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। मींस यहां पर आई की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, वन जीरो जीरो वन, यही तो होता है ना द्वितीय कोटि का आइडेंटिटी मैट्रिक्स। तो हम लोग क्या करते हैं, इसका लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या होगा, a square minus nine a और प्लस में फोर्टीन आई। अब जो वैल्यू हमें गिवन है उसको पुट करो। ए की वैल्यू कितनी होगी dear students, four two three five. A square का मतलब एक बार और लिखेंगे इसको हम, फोर टू थ्री फाइव, ये हो गया, माइनस नाइन ए, ए का मतलब फोर टू थ्री फाइव, ये हो गया, और प्लस में डियर स्टूडेंट्स कितना होगा, फोर्टीन आई। आई का मतलब समझ रहे हैं ना, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ये हो गया। हमने क्या किया, सारी वैल्यूज को यहाँ पर पुट कर दिया। अब इसको हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। अब देखो मल्टीप्लिकेशन तो आपको आता ही होगा, मल्टीप्लिकेशन नहीं आता है तो आपको आना चाहिए। मैंने बोला कि प्रीवियस लेक्चर को आप देख लीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है।
आइए समझिए, दिस इज इक्वल टू, अब इस पहली पंक्ति को पहले स्तंभ से गुणा करेंगे, चार चौके सोलह होगा और तीन दूना छः होगा, ये हो गया डियर स्टूडेंट्स। अब इसको इसके लेके चलिए, चार तीन बारह होगा, पाँच तीन पंद्रह होगा, ये गुणा होगा। अब इसको इसके साथ लेके आइए, दो चौके आठ होगा और पाँच दूना दस होगा, फिर इसके इसके साथ करोगे छः होगा और प्लस पचाम पच्चीस हो जाएगा, ये इसका हो गया। अब इसको अंदर गुणा करिए, नौ चौक छत्तीस, थर्टी सिक्स, नाइन टू जा एटीन हो जाएगा, नौ त्रिका सत्ताईस, नौ पचे पैंतालीस, ये हो गया। और प्लस इसको भी कर लीजिए, चौदह एक कम चौदह, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो और यहाँ चौदह, ये हमने जो है इसको सिंप्लीफाई किया। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या मिलेगा डियर स्टूडेंट्स। यहाँ पर हमें देखिए, यहाँ पर हो गया सोलह चार बीस दो बाईस, ठीक है, ये हो गया आपका ट्वेंटी टू हो गया। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आपका ट्वेंटी सेवन हो गया, ये आपका डियर स्टूडेंट्स एटीन हो गया, और ये देखिए आपका कितना हो गया, पच्चीस पाँच तीस हो गया और इकतीस थर्टी वन हो गया। और माइनस में यहाँ कितना होगा, थर्टी सिक्स होगा, एटीन होगा, ट्वेंटी सेवन होगा, फोर्टी फाइव जो था वैसे ही रहेगा। और प्लस में डियर स्टूडेंट्स यहाँ कितना होगा, फोर्टीन जीरो जीरो और फोर्टीन। इतना समझ में आया सबको। अब देखिए ये एक मैट्रिक्स है, ये मैट्रिक्स है, माइनस का साइन लगा है तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो सब्ट्रैक्ट करिए इसको, देखिए ध्यान से क्या मिलेगा हमें यहाँ पर, दिस इज इक्वल टू, इस मैट्रिक्स में आप ध्यान दीजिएगा 22 माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स, फिर 18 माइनस में 18 हो जाएगा, फिर यहाँ देखिए ध्यान से 27 माइनस ट्वेंटी सेवन होगा, और फिर यहाँ पर आप देखेंगे 31 माइनस फोर्टी फाइव होगा, ठीक। और प्लस में ये हमारे पास जो था वो बचा रहेगा कितना, 14 0 0 और 14, ये हमारे पास बचा रहेगा। अब इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे, देखिएगा ध्यान से, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे माइनस फोर्टीन आएगा, इसको करके देखिए जीरो आएगा, यहाँ भी जीरो आएगा, इसको करेंगे डियर स्टूडेंट्स तो माइनस में फोर्टीन आएगा, ठीक है, प्लस हो गया फोर्टीन जीरो जीरो और फोर्टीन। अब देखिए ध्यान से, एक मैट्रिक्स ये है और एक मैट्रिक्स ये है, दोनों मैट्रिक्स को हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, उनको जोड़ सकते हैं। तो ऐड कर दीजिए, कितना आएगा, माइनस फोर्टीन प्लस फोर्टीन, फिर जीरो प्लस जीरो, फिर यहाँ भी जीरो प्लस जीरो, यहाँ पर माइनस फोर्टीन और प्लस फोर्टीन। फाइनली जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, फाइनली आपको कितना मिल गया, जीरो, जो कि इक्वल है dear students right hand side के, और यही आपको प्रूफ करना था। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, आप लोगों ने देखा। इस तरह के क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ये दो नंबर में या अगर तृतीय कोटि का आव्यूह वहां पर दे दिया जाता है तो पांच नंबर में इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको आइडिया लग गया होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करते हैं। आइए अभी एक क्वेश्चन की और बात करते हैं डियर स्टूडेंट्स, जो इसी तरीके का होगा और उसको आप लोग खुद से सॉल्व करेंगे और मुझे उसका आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर से ज़रूर बताएंगे।
ठीक है, आइडिया आपको लग रहा होगा कि किस तरीके से डियर स्टूडेंट्स हमें इस तरह के क्वेश्चंस को क्या करना होता है, सॉल्व करना होता है। ठीक है, प्रीवियस सारे के सारे लेक्चर्स को देख करके अपनी कॉपी कंप्लीट कर लीजिए, अपनी नोट्स कंप्लीट कर लीजिए। बीच में कुछ प्रॉब्लम थी जिसके कारण आपको रेगुलर लेक्चर नहीं मिल पाया, अभी आपको रेगुलर लेक्चर मिलेगा डियर स्टूडेंट्स। ठीक है, आपकी जो टाइमिंग है एट पी एम पर, वो उस पर आपको अब रेगुलर लेक्चर्स मिलेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ डियर स्टूडेंट्स हम लोग चलते हैं और उसको आप लोगों को सॉल्व करना है। ठीक है, क्वेश्चन देखिएगा, इसको टास्क में लिखिएगा, ये टास्क होगा आज का, इसे आपको सॉल्व करना होगा। देखिए क्या लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, यहाँ कह रहे हैं कि यदि आव्यूह एक मैट्रिक्स है, आव्यूह ए की वैल्यू जो हमें गिवन है वो देखिए क्या गिवन है, वन टू माइनस थ्री गिवन है, फिर माइनस टू थ्री और वन, फिर माइनस थ्री माइनस वन और टू, ये हमें गिवन है, है ये है। ठीक है, और, और आई जो है वो इकाई आव्यूह है, आई इकाई आव्यूह हो तो, ठीक है, A square, A square minus three A plus nine I का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना है। कैसे किया जाएगा आप समझ रहे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आपको जो प्रूफ करना है प्रीवियस क्वेश्चन की तरह आप लिखेंगे। टू प्रूफ क्या, A square minus three A plus nine, proof नहीं करना है, फाइंड करना है ना, ये फाइंड करना है। तो अभी ए स्क्वायर, ए स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा बताइए, ए स्क्वायर का मतलब ए की वैल्यू पुट कर दीजिए आप यहाँ पर, one two minus three minus two three one minus three minus one और टू, ये हो गया। ए स्क्वायर है इसलिए one two minus three minus two three one minus three minus one two, ये हो गया। और माइनस में थ्री, ए की वैल्यू फिर से पुट करेंगे आप, one two minus three minus two three one minus three minus one और टू, ये हो जाएगा। प्लस नाइन आई, आई का मतलब क्या होगा, one zero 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 one zero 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 one, ये हो जाएगा। अब क्या करेंगे आप, इसी को सिंप्लीफाई कर लेंगे और सिंप्लीफाई करने के बाद जो आंसर आएगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देंगे। देखो भाई, अगर यहाँ पर ये तीन गुणे तीन कोटि का आव्यूह है तो वहां पर जो आई का वैल्यू होगा वो तीन गुणे तीन कोटि का तत्समक या इकाई आव्यूह लिया जाएगा। अगर ये जो आव्यूह आपको गिवन है दो गुणे दो ही कोटि का है तो जो हमें यहाँ आई की वैल्यू लेनी होगी वो दो गुणे दो कोटि का ही वर्ग आव्यूह या तत्समक आव्यूह या इकाई आव्यूह हमें लेना होगा। तो I hope इसको आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, इसको आप लोग सॉल्व करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर बताइएगा कि आपका आंसर कितना आ रहा है। ठीक है, जब तक आप मैथमेटिक्स में खुद से वर्क नहीं करेंगे तब तक मैथमेटिक्स डियर स्टूडेंट्स नहीं आएगी। इसीलिए आप लोग मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व करने का मन बनाइए और ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करिए। ठीक है, आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि एक अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, एक अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा ध्यान से, यह भी एक अच्छा क्वेश्चन है। आइए देखते हैं क्या है ये। डियर स्टूडेंट्स, इसमें कह रहा है कि यदि ए की जो वैल्यू है वो हमारे पास हो वन थ्री फोर, ठीक, फिर वन टू थ्री, उसके बाद थ्री वन फाइव, ये हमारे पास एक मैट्रिक्स ए गिवन है तथा दूसरा मैट्रिक्स बी हमें जो गिवन है वो है हमें वन ज़ीरो टू है, टू वन ज़ीरो है, ज़ीरो टू और वन, ये हमें एक दो मैट्रिक्स गिवन है। तो दिखाइए कि, ध्यान दीजिए, तो दिखाइए कि हमें दिखाना है मीन्स प्रूफ करना है। क्या प्रूफ करना है? फर्स्ट पार्ट हमारे पास है ए प्लस बी का होल डैश, मतलब इसका ट्रांसपोज इक्वल होगा A dash plus B dash के, ठीक। और सेकंड हमें ये शो करना है कि ए माइनस बी का होल डैश जो है वो A dash minus B dash के इक्वल होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चंस डियर स्टूडेंट्स आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। आइए हम लोग चर्चा करते हैं कि ऐसे क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। आइए सॉल्यूशन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। सॉल्यूशन में सबसे पहले आपको जो गिवन है उसको आप यहाँ पे राइट करिए। गिवन है एक मैट्रिक्स ए जो कि वन थ्री फोर और वन टू थ्री और थ्री वन फाइव ये हमारे पास है। और दूसरा मैट्रिक्स बी जो है वो है one zero two two one zero zero two one, ठीक है। ये हमारे पास दो मैट्रिक्स दिए हुए हैं। हमें शो क्या करना है, आइए उसको देखते हैं। टू शो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। टू शो हमें शो करना है कि ए प्लस बी का होल डैश इक्वल होगा A dash plus B dash के। इसका क्या मतलब हुआ कि हम दोनों मैट्रिक्स को ऐड करके उनका ट्रांसपोज निकालें या अलग अलग उनके ट्रांसपोज का योगफल ज्ञात करें, दोनों सिचुएशन में वैल्यू सेम आएगी। ऐसा हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो आइए समझते हैं, इसका लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं डियर स्टूडेंट। सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को फाइंड करते हैं, मींस ए प्लस बी के होल डैश को फाइंड करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, ए प्लस बी फाइंड करना पड़ेगा। तो ए प्लस बी फाइंड करिए, ए की वैल्यू कितनी है one three four one two three three one five, ये ए है, प्लस बी भी यहाँ पे राइट करेंगे one zero two two one zero zero two और वन, ये हमारे पास दूसरा मैट्रिक्स है बी है। अब हमें ए प्लस बी फाइंड करना है, यहाँ पर फाइंड करते हैं, ऐड करिए दोनों को, वन को वन के साथ ऐड करोगे टू आएगा, वन को टू के साथ थ्री आएगा, थ्री को जीरो के साथ कितना आएगा, थ्री आएगा। अब इस थ्री को जीरो के साथ करोगे थ्री आएगा, टू और वन यहाँ थ्री आएगा, वन और टू थ्री आएगा, और यहाँ फोर और टू कितना आएगा, सिक्स, और यहाँ थ्री आएगा और यहाँ सिक्स आ जाएगा। ये आपको क्या मिल गया, ये हमें मिल गया ए प्लस बी, मीन्स दोनों मैट्रिक्स को हमने ऐड कर लिया। अब आपको क्या चाहिए, ए प्लस बी का होल डैश, मतलब इसका ट्रांसपोज। ट्रांसपोज का मतलब क्या हुआ, पंक्ति को स्तंभ में और स्तंभ को पंक्ति में परिवर्तित कर देंगे। तो क्या मिलेगा यहाँ, टू थ्री थ्री, फिर three three three, six three six. ये आपको मिल गया है लेफ्ट हैंड साइड की value, means A plus B के होल डैश की वैल्यू हमें मिल चुकी है। अब क्या करेंगे आप, अब आगे आइए, अब हमें पहले निकालना होगा A dash. A dash, A dash direct निकालता हूं, ये ए गिवन है, ए डैश क्या हो जाएगा, वन वन थ्री हो जाएगा और थ्री टू वन हो जाएगा, फोर थ्री फाइव, ये ए डैश हो गया। अब यहीं पर आप क्या निकालिए, B dash, B dash find कर लीजिए, तो one two zero zero one two two zero one, ठीक है। पंक्ति को स्तंभ में और स्तंभ को पंक्ति में परस्पर परिवर्तित कर दिया जाता है, उनका विनिमय कर दिया जाता है, तो हमें उसका ट्रांसपोज मिल जाता है, इसे हमें ए डैश या बी डैश से दिखाते हैं। अब क्या करोगे, अब दोनों को आप ऐड करोगे, A dash plus B dash निकालोगे तो क्या आएगा बच्चों, यहाँ पर one one three three two one और फोर थ्री फाइव लिखा जाएगा, और प्लस में यहाँ होगा one two zero zero one two two zero one, ठीक है। ऐड करिए A dash plus B dash, जब ऐड करेंगे आप यहाँ पर देखो वन और वन टू हो गया, थ्री और जीरो थ्री हो गया, फोर और टू कितना हो गया, सिक्स हो गया। अब ये देखो वन और टू थ्री हुआ, थ्री और वन टू और वन थ्री हुआ, थ्री और जीरो यहाँ भी कितना हो गया, थ्री हो गया। अब इसको करेंगे थ्री आएगा, थ्री आएगा और सिक्स आएगा। आप देखिए ध्यान से, यहाँ से हमें जो a plus B के होल डैश की वैल्यू फाइंड हुई थी two three six three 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 six, वही A dash plus B dash की वैल्यू भी फाइंड हुई है two three six three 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 और थ्री थ्री सिक्स। तो आप कह सकते हैं हेंस, यहाँ से आप ये कह सकते हैं कि a plus B का जो होल डैश है वो इक्वल आया है A dash plus B dash के इक्वल आया है, और यही हमें डियर स्टूडेंट्स यहाँ शो करना था, यही हमें प्रूव करना था। अब I hope आप लोग इसका सेकेंड पार्ट खुद से कर सकते हैं। कैसे करना होगा, जहां हमने a plus B का होल डैश फाइंड किया है वहां आप a minus B का होल डैश फाइंड करेंगे, उसके बाद a dash में से b dash को क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे और देखेंगे कि दोनों साइड आपस में इक्वल आ जाएंगे और हमारा यह सेकेंड पार्ट प्रूफ हो जाएगा। तो आई होप डियर स्टूडेंट्स आप इस सेकेंड पार्ट को आसानी से कर सकते हैं। मैं इसको इरेज करता हूँ, सेकेंड पार्ट आप लोग जरूर से जरूर करेंगे और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आपका प्रूफ हुआ क्वेश्चन या नहीं हुआ, ठीक है।
डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर होने जा रहा है और आज के इस लेक्चर में जो भी क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करा रहा हूं, ये सारे के सारे क्वेश्चन अपने आप में बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसलिए सारे क्वेश्चन को हमारे साथ सॉल्व करते चलिएगा और इसको नोट्स में भी आप लोग लिखते चलिएगा डियर स्टूडेंट, जिससे आपको समस्या ना हो आगे चल के। ठीक है, अगला क्वेश्चन और भी ज़्यादा बेहतरीन है। आइए देखिए ये क्या है, क्या इसमें पूछा जा रहा है। डियर स्टूडेंट्स, यहाँ कह रहे हैं कि यदि इफ ए कोई मैट्रिक्स है और देखो ये क्या है, लिखा है टू फाइव फोर सिक्स, ए हमारे पास कोई मैट्रिक्स है, तो सिद्ध करें कि, तो सिद्ध करें कि, देखो क्या सिद्ध करना है, सिद्ध करें कि, सिद्ध करना है ए प्लस ए डैश एक सममित आव्यूह है, एक सममित, जिसको हम क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक्स, सममित आव्यूह है। देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है, आइए इसको हम लोग देखते हैं। First of all dear students, आपको ये पता होना चाहिए कि सिमेट्रिक मैट्रिक्स अर्थात सममित आव्यूह होता क्या है। आपको बताया गया था कि यदि ए कोई ऐसा आव्यूह है कि ए डैश करने पर हमें वही आव्यूह ए मिल जाए, तो इस सिचुएशन में जो ए होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलते हैं या सममित आव्यूह कहते हैं। अगला केस बताया गया था कि अगर ए डैश माइनस ए के इक्वल हो जाए तो इस केस में इसको हम लोग बोलते हैं स्क्यू सिमेट्रिक। क्या बोलते हैं, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलते हैं, या इसको विषम सममित आव्यूह के नाम से जाना जाता है। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, ए प्लस ए डैश को फाइंड करेंगे। अब उसके बाद ए प्लस ए डैश का हम ट्रांसपोज निकालेंगे। A plus A dash find करेंगे, उसके बाद उसका ट्रांसपोज निकालेंगे। अगर उसके ट्रांसपोज को फाइंड करने पर हमें वही मैट्रिक्स फाइंड होता है, वही आव्यूह प्राप्त होता है, तो इसका मतलब वो क्या होगा, सिमेट्रिक होगा, सममित होगा। आइए समझते हैं इसका डियर स्टूडेंट्स हम लोग क्या करते हैं, सोल्यूशन करते हैं। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा और कॉपी में हमारे साथ नोट करते चलिएगा। यहाँ पे सोल्यूशन में आपको गिवन क्या है डियर स्टूडेंट्स, गिवन आप देखोगे तो ए की वैल्यू हमें गिवन है कितना, टू फाइव फोर और सिक्स। तो सबसे पहले आप यहां से ए डैश फाइंड करिए। ए डैश, ए डैश आप फाइंड करेंगे तो टू आएगा, फोर आएगा, फाइव आएगा और सिक्स आएगा। इतनी बात सबको समझ में आई होगी। अब आप क्या करिए, नाउ आप फाइंड करिए A plus A dash, A plus A dash आप करिए। यहाँ पर ए की वैल्यू है टू फाइव फोर सिक्स, ठीक है, ए डैश की वैल्यू है टू फोर फाइव और सिक्स, यही है हमारा। अब जब हम ए प्लस ए डैश की वैल्यू को फाइंड करेंगे तो यहाँ आएगा फोर, यहाँ आएगा नाइन, यहाँ आएगा नाइन, यहाँ आएगा ट्वेल्व, सही है, क्लियर हो गया। अब हम इसका क्या निकालें, ट्रांसपोज निकालें। देखिए ध्यान से, now A plus A dash का डैश फाइंड करिए तो क्या होगा, देखिए ध्यान से, ऐसा करने पर आपको मिलेगा फोर नाइन फोर नाइन और मिलेगा नाइन और ट्वेल्व। आप देखिए ध्यान से, आप यहां देख पा रहे होंगे कि हियर यहां पर ए प्लस ए डैश के होल डैश की जो वैल्यू आई है वो ए प्लस ए डैश के क्या आई है डियर स्टूडेंट्स, इक्वल आई है। ध्यान दीजिए सभी लोग, जब ए प्लस ए डैश का whole dash means A plus A dash का जब हमने ट्रांसपोज फाइंड किया, इसका परिवर्त फाइंड किया, तो हमें वही matrix means A plus A dash he find हो गया है। अर्थात आप यहां क्या कहोगे, अर्थात, अर्थात ए प्लस ए डैश एक कैसा आव्यूह है डियर स्टूडेंट्स, सममित आव्यूह है, ठीक है। सममित मीन्स कैसा आव्यूह है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। ये हो गया इसको करने का तरीका। ये अपने आप में बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स इस तरह का बहुत ही ज़्यादा आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। चलिए इसको मैं इरेज करता हूं और चलता हूं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ डियर स्टूडेंट्स, और देखते हैं कि उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे और उस क्वेश्चन में क्या खास बात है, क्या नया हम लोग सीखने चल रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन आज के इस लेक्चर में डिस्कस हो रहे हैं, इसलिए हर एक टॉपिक को हम कह रहे हैं कि आप लोग अच्छे से समझिएगा। अब अगला क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स कुछ इसी तरीके का है, देखिए कैसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये भी है। कह रहे हैं कि यदि, यदि क्या भाई, एक मैट्रिक्स है उसकी वैल्यू हमें गिवन है, कितनी गिवन है, टू फोर और थ्री फाइव हमें गिवन है, ठीक है। करें तो सिद्ध करें कि, तो सिद्ध करें कि हमें सिद्ध क्या करना है, ए माइनस ए का ट्रांसपोज जो होगा एक विषम सममित आव्यूह होगा, एक विषम सममित आव्यूह होगा। अभी अभी मैंने आपको बताया कि स्क्यू सिमेट्रिक अर्थात विषम सममित क्या होता है। जब ए डैश हम फाइंड करें और वो माइनस ए के इक्वल आ जाए तो उसे हम स्क्यू सिमेट्रिक या विषम सममित बोलते हैं। तो वही यहाँ पर करना है। आइए सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि इसको हम लोग कैसे करेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सॉल्यूशन ए इक्वल टू हमें कितना गिवन है डियर स्टूडेंट्स, टू फोर थ्री और फाइव। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका ट्रांसपोज निकालेंगे। ए का ट्रांसपोज निकालिए टू थ्री फोर और फाइव, ये आपको मिल जाएगा। अब क्या करिए, इसको सब्ट्रैक्ट करिए, मीन्स ए माइनस ए का ट्रांसपोज आपको निकालना है। तो ए है टू फोर थ्री फाइव और ए का ट्रांसपोज कितना है टू थ्री फोर फाइव, सही है। अब इसको आप सब्ट्रैक्ट करिए तो ए माइनस ए का ट्रांसपोज जब निकालेंगे तो यहाँ जीरो आएगा, ठीक है, और यहाँ पर वन आएगा, यहाँ माइनस वन आएगा और यहाँ डियर स्टूडेंट्स क्या आएगा, जीरो आएगा। इतनी बात समझ में आई। आपको ए माइनस ए डैश की वैल्यू मिल चुकी है। अब क्या करिए, अब देखिए क्या करिए, अब इस ए माइनस ए की पावर टी या ट्रांसपोज का फिर से ट्रांसपोज निकालिए तो आपको देखो क्या मिलेगा, आपको मिलेगा जीरो माइनस वन वन और जीरो मिलेगा। इतनी बात सबको समझ में आ रही होगी। अब इसमें से माइनस हम कॉमन ले लेंगे तो ए माइनस ए का ट्रांसपोज होल का ट्रांसपोज करिए, माइनस ले लीजिए कॉमन, तो यहाँ मिलेगा जीरो वन माइनस वन और जीरो, ये मिल जाएगा डियर स्टूडेंट्स। अब देखिए किसकी वैल्यू है, ए माइनस ए की पावर टी की ही वैल्यू है, तो यहाँ आपको मिलेगा ए माइनस ए की पावर टी, मतलब ए का ट्रांसपोज का होल का ट्रांसपोज इक्वल आ रहा है माइनस ए माइनस ए के ट्रांसपोज के। तो यही तो कंडीशन होती है ना कि अगर ए का ट्रांसपोज माइनस ए के इक्वल आए तो उसी को तो हम स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स कहते हैं। तो देखिए अगर ये कोई मैट्रिक्स है तो इसका ट्रांसपोज इस मैट्रिक्स के निगेटिव के इक्वल आ रहा है, इससे प्रूफ हो गया। अर्थात क्या प्रूफ हुआ, ए माइनस ए की पावर टी जो है वो क्या है डियर स्टूडेंट्स, एक विषम सममित आव्यूह है। एक विषम सममित means skew symmetric, skew symmetric matrix है, विषम सममित आव्यूह है। इस तरीके से ये क्वेश्चन भी डियर स्टूडेंट्स क्या हो गया, प्रूफ हो गया। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया सबको। चलिए अब हम चलते हैं, इसी का एक पार्ट और है डियर स्टूडेंट्स, छोटा सा है वो क्वेश्चन। वहां पर हमें ये शो करना है कि वो गिवन मैट्रिक्स जो है वह एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, वह एक सममित आव्यूह है। ठीक है, आइए देखते हैं, उसको भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, बाकी हर एक तरह के क्वेश्चंस को हम टच कर चुके हैं, अब लगभग लगभग हर तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर टच हो चुके हैं। एडजॉइंट निकालना आपको सिखाया जा चुका है, इनवर्स निकालना आपको सिखाया जा चुका है, और साथ ही साथ डियर स्टूडेंट्स आप लोगों को आव्यूह विधि से समीकरण को हल करना सिखाया जा चुका है। तो हर एक प्रकार के क्वेश्चन को आप लोग सॉल्व कर सकते हैं। ये क्वेश्चन जो मैं आपको बताने वाला हूँ डियर स्टूडेंट्स, ये B T Board of technical education UP की तरफ से 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है। ए इक्वल टू यहाँ पर गिवन है हमारे पास 0 1 माइनस टू, फिर 1 0 3, उसके बाद माइनस टू थ्री और फोर। शो करना है कि यह एक सममित आव्यूह है, यह एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो क्या करना होगा, सिमेट्रिक के केस में हमें यही तो दिखाना होता है A dash equal to A होगा, इसकी सिमेट्रिक में A dash is equal to minus A दिखाना होता है। तो हम क्या करेंगे, इसका ट्रांसपोज निकालेंगे, मींस ए डैश फाइंड करेंगे, और ए डैश अगर ए के इक्वल आ जाएगा तो प्रूफ हो जाएगा कि यह कौन सा मैट्रिक्स है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। तो आइए सॉल्व करिए। हियर यहाँ पर आप ए डैश फाइंड करिए, जब ए डैश फाइंड करेंगे तो कितना आएगा, 0 1 माइनस टू, फिर कितना आएगा डियर स्टूडेंट्स, 1 0 3 माइनस टू थ्री और फोर। आप ध्यान से देखिए, आपको वही सेम मैट्रिक्स फिर से मिल रहा है, सेम मैट्रिक्स डियर स्टूडेंट्स फिर से मिल रहा है। आप कहेंगे सिंस here, यहाँ पर ए डैश जो है वो इक्वल है किसके डियर स्टूडेंट्स, ए के। ए डैश किसके इक्वल हो गया, ए के इक्वल हो गया। अतः या अर्थात ए एक कैसा आव्यूह है बच्चों, सममित ना, सममित मीन्स सिमेट्रिक मैट्रिक्स है, सममित आव्यूह है। बस यही हमको इसमें प्रूव करना था। तो भाई देखो, इस तरह के क्वेश्चंस को आप कब सॉल्व कर पाएंगे, जब आपको ये पता होगा ना कि सिमेट्रिक क्या होता है, स्क्यू सिमेट्रिक क्या होता है। इस तरह के जो टॉपिक्स हैं अगर वो आपके क्लियर होंगे तभी तो आप इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे या नहीं सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है आप लोगों को। चलिए इसको फटाफट से डियर स्टूडेंट्स आप लोग क्या करेंगे, नोट कर लेंगे। एक छोटा सा क्वेश्चन आप लोगों के साथ मैं और डिस्कस करूंगा, उसके बाद फिर आज के इस लेक्चर को मैं समाप्त करूंगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है डियर स्टूडेंट, देखिए ध्यान से। कहते हैं कि एक आव्यूह है, एक आव्यूह ए इक्वल टू हमें गिवन है minus one two five seven three zero one four five, ये हमारे पास एक मैट्रिक्स है। करें को सममित तथा विषम सममित आव्यूह के योग के रूप में व्यक्त कीजिए। तो ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, यहां पर आप फार्मूला याद रखिएगा, हिंट याद रखिएगा कि ए जो होता है उसको बच्चों one by two A plus A dash और plus one by two A minus A dash लिखा जा सकता है, याद रखिएगा हमेशा से, क्योंकि जब इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंप्लीफाई करने पर आपको ए ही मिलेगा। अब इसमें ये वाला जो पार्ट होता है बच्चों, ये हमेशा सिमेट्रिक होता है। ये क्या होता है, सिमेट्रिक होता है। और ये वाला पार्ट जो होता है वो हमेशा क्या होता है, स्क्यू सिमेट्रिक होता है, ठीक है। जो जब कभी भी इसका मतलब जब कभी भी आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा कि कोई मैट्रिक्स आपको दिया हुआ है उसको सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक के सम के रूप में परिवर्तित करिए, तो वहां पर आप क्या करोगे, सॉल्यूशन जब करोगे, देखो कैसे करोगे आप लोग। जब आप सॉल्व करोगे तो ए की वैल्यू आपको जैसे गिवन है यहाँ पर माइनस वन है, टू है, फाइव है और सेवन थ्री और ज़ीरो है, वन फोर और क्या है फाइव है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, ए डैश फाइंड करोगे। जब आप ए डैश फाइंड करोगे तो माइनस वन सेवन वन आएगा, टू थ्री और फोर आएगा और उसके बाद फाइव जीरो और फाइव, ये ए डैश आ गया। अब इसको दो पार्ट में चेंज करना है, तो जब सिमेट्रिक वाला पार्ट निकालोगे आप, देखो ध्यान से, सिमेट्रिक वाला जब पार्ट निकालोगे तो उसका फार्मूला होगा one by two A plus A dash, ठीक है। ए की और ए डैश की वैल्यू हमने दे दी है, इसको ला करके यहाँ पुट करेंगे, सॉल्व करेंगे तो आपको सिमेट्रिक वाला पोर्शन मिल जाएगा। उसके बाद फिर आपको क्या करना होगा डियर स्टूडेंट्स, इसका स्क्यू सिमेट्रिक वाला पोर्शन निकालना होगा। स्क्यू सिमेट्रिक वाला पोर्शन कैसे निकलेगा, यह होगा one by two A minus A dash. तो फटाफट से ए प्लस ए और ए डैश की वैल्यू देखो, ए और ए डैश की वैल्यू इसमें पुट करेंगे तो आपको इस मैट्रिक्स का सिमेट्रिक वाला पार्ट भी मिल जाएगा और इस मैट्रिक्स का स्क्यू सिमेट्रिक वाला पार्ट भी मिल जाएगा। बाद में दोनों पार्ट को जब आप ऐड करेंगे, ऐड करके देखेंगे तो आपको वही मैट्रिक्स आकर के प्राप्त हो जाएगा। ये डियर स्टूडेंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है किसी दिए गए मैट्रिक्स को सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के सम के रूप में लिखने का। सो इसको खूब ध्यान से समझिए और इसको डियर स्टूडेंट्स आप लोग जरूर से जरूर सॉल्व करिएगा। और मुझे अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स आपका ये जो चैप्टर था आप भी चैप्टर नंबर फर्स्ट, इसके अंतर्गत जितने भी टॉपिक्स आते हैं, जितने प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं, हर प्रकार के टॉपिक, हर प्रकार के क्वेश्चंस के बारे में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूं, सब कुछ मैं आप लोगों को समझा चुका हूं। इसके अतिरिक्त अगर आपको किसी प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मैं उस पर भी चर्चा कर लूँगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स नेक्स्ट लेक्चर के साथ मैं नए चैप्टर की शुरुआत आप लोगों के साथ करने वाला हूँ। तब तक के लिए डियर स्टूडेंट्स शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।